नमस्कार, मैं Dr. Sukha Ram, सहायक आचार्य इतिहास, राजकीय डूंगर महाविद्यालय, बीकानेर। आज का हमारा टॉपिक है Gayasuddin Tughalaq. Gayasuddin Tughalaq का शासनकाल 1320 से लेकर 1325 ईस्वी तक रहा, अर्थात Gayasuddin Tughalaq ने लगभग पाँच वर्ष तक शासन किया। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु के बाद उसका पुत्र मुबारक शाह खिलजी दिल्ली का सुल्तान बना, लेकिन मुबारक शाह खिलजी कोई योग्य शासक नहीं था। वो एक विलासिता का जीवन जीता और उसमें किसी प्रकार की कोई प्रतिभा या शासन करने के गुण उसमें मौजूद नहीं थे। ऐसी अवस्था में उसी के एक दास खुसरो शाह ने उसकी हत्या करके और 1320 ईस्वी में दिल्ली की सत्ता को हत्या लिया था। लेकिन इसी दौरान उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के एक गवर्नर मलिक तुगलक ने खुसरो शाह की हत्या करके और दिल्ली के शासन पर अपना आधिपत्य स्थापित किया। इस प्रकार Gayasuddin Tughalaq ने अपने शासन या सत्ता की नींव डाली। Gayasuddin Tughalaq तुगलक वंश का पहला शासक था, इसलिए इसको संस्थापक कहा जाता है। और दूसरी बात हमने कही कि Gayasuddin Tughalaq ने दिल्ली की सत्ता पर स्थापना या सत्ता को हासिल करने से पूर्व उसने गाजी की उपाधि धारण की। इसको गाजी मलिक के नाम से जाना जाता था। गाजी का अर्थ होता है काफिरों का वध करने वाला। इसके अलावा तुगलक सुल्तानों को इतिहासकार विशेष रूप से डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद की हम बात करते हैं, इसको करोना तुर्क के नाम से इनको जाना जाता है। करोना तुर्क से मतलब ये है कि मिश्रित तुर्की है ये, ये प्योर तुर्की नहीं है, क्योंकि तुगलक वंश के संस्थापक Gayasuddin Tughalaq के पिता तो तुर्क थे और उनकी माँ पंजाब की एक हिंदू महिला थी, इसीलिए उनकी संतानों को डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद ने अपनी पुस्तक the history of the Corona Turks में तुगलक सुल्तानों को करोना ट्रक्स, करोना तुर्क इनको कह करके पुकारा है। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि अलाउद्दीन खिलजी की जो दक्षिण नीति थी, दक्षिण भारत के राज्यों के प्रति जो विजय की नीति अपनाई थी, इस नीति को Gayasuddin Tughalaq ने बदल करके दिल्ली सल्तनत में विलय की नीति को अपनाया। और सबसे पहले तेरह सौ ईस्वी में वरंगल के काकतीय राज्य को जीत करके उसने दिल्ली सल्तनत में उसका विलय कर लिया। तत्पश्चात पांडे, जिसको बाबर कहा जाता था मुस्लिम लेखकों द्वारा, का भी विलय तेरह सौ तेईस ईस्वी में कर लिया गया। तो ये एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये एक फॉरेन पॉलिसी में, ये एक बाहरी नीति में एक बड़ा बदलाव Gayasuddin Tughalaq के समय में हमें दिखाई देता है। इसके अलावा Gayasuddin Tughalaq ने दिल्ली में एक तुगलकाबाद नाम का नगर की स्थापना करी। दिल्ली सल्तनत के विभिन्न सुल्तानों द्वारा दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों में सात नगरों का निर्माण किया या उनकी स्थापना की, जिसमें Gayasuddin Tughalaq ने तुगलकाबाद नगर की स्थापना की थी। इससे पूर्व राय पिथौरा और सीरी नामक दो नगर बसाए गए थे और ये तीसरा नगर था तुगलकाबाद, जिसकी स्थापना Gayasuddin Tughalaq ने की थी। इसके अलावा Gayasuddin Tughalaq ने स्वयं का एक मकबरा बनाया और इस मकबरे की खास बात यह थी कि ये भारत में निर्मित पहला ऐसा मकबरा था जिसका पूरा का पूरा गुंबद डोम सफ़ेद संगमरमर का बना था। Gayasuddin Tughalaq के बारे में दिल्ली के सूफी संत निजामुद्दीन औलिया ने कहा था कि हुनूज दिल्ली दूरस्थ, ये फारसी में कही गई एक उक्ति है, जिसका अर्थ होता है दिल्ली अभी दूर है। कहा जाता है कि दिल्ली के सूफी संत निजामुद्दीन औलिया और Gayasuddin Tughalaq के संबंध काफ़ी कटुतापूर्ण हो गए थे, क्योंकि मुबारक शाह, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह और खुसरो शाह के समय में निजामुद्दीन औलिया को राजकोष से बहुत अधिक पैसा दिया गया था। Gayasuddin Tughalaq जब शासक बना, सुल्तान बना तो उसने, उसको जब पता लगा कि निजामुद्दीन औलिया को बहुत सारा पैसा दिया गया है तो उसने औलिया से वो धन वापस देने के लिए कहा तो औलिया ने वो धन देने से मना कर दिया। औलिया ने कहा कि मिला होगा धन तो मुझे दिया गया था, लेकिन मेरे यहाँ खानका में हज़ारों लोग आते जाते हैं और मैंने गरीबों में दान कर दिया, बंटवा दिया, खाना खिला दिया लोगों को, इसलिए मेरे पास कोई पैसा वैसा नहीं है। और उसी समय Gayasuddin Tughalaq बंगाल के अभियान पे जा रहा था, इसलिए उसने कहा कि अभी तो मैं बंगाल के अभियान पे जा रहा हूँ, लेकिन अभियान बंगाल से लौट करके, पुनः दिल्ली लौट करके मैं तुम्हारी खबर लूँगा। तब निजामुद्दीन औलिया ने कहते हैं कि व्यंग में उसको कहा कि हनुजे दिल्ली दूरस्थ, अभी दिल्ली दूर है और बंगाल विजय के पश्चात जब सुल्तान पुनः दिल्ली की तरफ़ आया तो दिल्ली के पास में ही स्थित एक अफगानपुर नामक जगह पर सुल्तान के स्वागत के लिए एक लकड़ी का महल बनाया गया, लेकिन वो महल ढह गया और उसके नीचे दब जाने से Gayasuddin Tughalaq की मृत्यु हो गई और सुल्तान कभी भी दिल्ली नहीं पहुँच पाया। इसलिए आज भी कोई मुश्किल काम होता है या काम होने में काफ़ी समय होता है तो हम कहते हैं कि दिल्ली अभी दूर है। Gayasuddin Tughalaq ने कुछ इनोवेटिव कार्य किए थे। ये पहला सुल्तान था सल्तनत काल का, जिसने सबसे पहले सिंचाई के लिए नहरों के निर्माण का कार्य शुरू करवाया। ये बात अलग है कि उसका शासनकाल बहुत अल्प शासनकाल रहा, इसलिए वो इन नहरों को पूर्ण नहीं करवा पाया। और इसके अलावा Gayasuddin Tughalaq ने एक श्रेष्ठ डाक व्यवस्था की स्थापना की, जो अब तक किसी भी दिल्ली सल्तनत के सुल्तान द्वारा इसको व्यवस्थित नहीं किया गया था। इसलिए उसने पहली बार जो है एक विशेष प्रकार की डाक चौकियों की विभिन्न स्थानों पर स्थापना करके और डाक व्यवस्था का एक श्रेष्ठ प्रबंधन इस समय में उसने किया। और इसके अलावा जन कल्याण के कार्यों की अगर हम बात करें तो Gayasuddin Tughalaq ने किसानों का का जो रेवेन्यू था, जो भू राजस्व लिया जाता था, अलाउद्दीन के समय से पचास प्रतिशत लिया जा रहा था, उसको कम करके उसको वापस एक बटा तीन कर दिया। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि Gayasuddin Tughalaq ने अपने अल्प शासन काल के समय में भी बहुत सारे नए कार्य किए, जन कल्याण के कार्य जिसमें नहरों का निर्माण की व्यवस्था है या भू राजस्व को कम करना है या प्रशासनिक व्यवस्थाओं की या प्रशासनिक सेटअप की हम बात करें कि श्रेष्ठ पोस्टल सिस्टम को उसने जो है व्यवस्थित उसको करने का काम किया। तो इस प्रकार ये तुगलक काल का पहला सुल्तान, संस्थापक सुल्तान था जिसके शासनकाल में ये विभिन्न कार्य हुए। धन्यवाद।